दोस्तों ट्रांजैक्शन राइट से लेकर बहुत सारा कमेंट आया था कि जैसे ही हम मैनेज ट्रांजैक्शन राइट पे क्लिक करते हैं, यानी कि ट्रांजैक्शन राइट को चेंज करते हैं तो नहीं होता है, नो अकाउंट फाउंड जो है बता देता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा दो योनो एसबीआई है, तो एक योनो एसबीआई हमारा जो है एसबीआई का है और एक एसबीआई के सीएसपी का है। तो चलिए हम लोग दोनों जो है देखेंगे। यहाँ पे दो हमारा एग्जाम्पल है कि किसमें होता है ट्रांजैक्शन राइट चेंज और किसमें नहीं होता है। तो सबसे पहले हम लोग चलेंगे एसबीआई वाला में, इसके बाद देखेंगे एसबीआई के सीएसपी वाला में। तो ये हमारा है एसबीआई वाला, तो चलिए मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पे लॉगिन करना है, तो मैं लॉगिन कर देता हूँ। तो ये हमारा योनो एसबीआई लॉगिन हो चुका है। चलिए हम लोग नीचे चलते हैं, इस स्क्रॉल करके यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा सर्विस रिक्वेस्ट, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही यहाँ पे हम लोगों को ऑप्शन मिल जाएगा सेटिंग्स, सेटिंग्स पे क्लिक करना है। और सेटिंग्स पे क्लिक करते ही यहाँ पे हम लोगों को ऑप्शन मिल जाएगा मैनेज ट्रांजैक्शन राइट्स। तो चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं। इस पर क्लिक करते ही यहाँ जो है हमें लिस्ट ऑफ अकाउंट, यहाँ पे अकाउंट सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे अपना अकाउंट सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन दे दिया है। तो यहाँ पे हमें ऑप्शन दे दिया है, यहाँ पे ट्रांजैक्शन राइट के बगल पे जो यहाँ पे पेन पेंसिल की तरह दिख रहा है, इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। और इस पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपसे जो है इंटरनेट बैंकिंग प्रोफाइल पासवर्ड मांगेगा। तो चलिए मैं यहाँ पे प्रोफाइल पासवर्ड डाल देता हूँ। और फिर प्रोफाइल पासवर्ड डालने के बाद नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। और फिर नेक्स्ट पे क्लिक करते ही यहाँ पे एडिट द ट्रांजैक्शन राइट्स का ऑप्शन दे दिया है, यानी कि हम यहाँ पे जो है एडिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे फुल ट्रांजैक्शन राइट है, लिमिटेड ट्रांजैक्शन राइट्स है और व्यू ओनली राइट्स है। चलिए मैं आपको जो है कोई एक सेलेक्ट कर लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे होता है या नहीं। चलिए मैं यहाँ पे लिमिटेड पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद नीचे यहाँ पे टर्म्स को एक्सेप्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर देना है। और फिर कंफर्म पे क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हमारा चेंज हो गया है। Transaction rights changed, you have successfully change the access right for savings account number इतना। तो इस तरह से दोस्तों देख सकते हैं ये जो है ना एसबीआई का पासबुक है, बोले तो बड़ा बैंक, यानी कि बड़ा बैंक का पासबुक का तो चेंज हो जा रहा है, लेकिन सीएसपी का जो है नहीं होता है। लेकिन फिर भी हम लोग अभी कोशिश करेंगे, आपके सामने ट्राई करेंगे। तो सीएसपी का जो होता है ना दोस्तों, उसमें थोड़ा लिमिट रहता है, उसमें मतलब कि फुल ट्रांजैक्शन राइट का ऑप्शन नहीं देता है। ऑप्शन ऐसे ओपन हो जाता है, मैं अभी आपको दिखाऊंगा, लेकिन फिर भी फुल ट्रांजैक्शन राइट जो है वो बैंक की तरफ से नहीं देता है। एक बार अगर आपको जो है ज़्यादा परेशानी होगा या मनी ट्रांसफ़र नहीं हो रहा होगा या फिर रिचार्ज अदर प्रॉब्लम होगा तो आप एक बार बैंक में विजिट करेंगे। ऐसे मैं चलिए ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। ये मेरा सीएसपी का योनो एसबीआई है, मैं इसको ओपन कर रहा हूँ। तो ये हमारा सीएसपी का योनो एसबीआई ओपन जो है हो गया है, मैंने लॉगिन कर लिया है। और दोस्तों सीएसपी का जो है पासबुक का यानी कि नेट बैंकिंग हो जाता है। ये मेरा सीएसबी का नेट बैंकिंग है। तो चलिए मैं यहाँ पे सर्विस रिक्वेस्ट पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद मैं यहाँ पे सेटिंग्स पे क्लिक कर देता हूँ। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैनेज ट्रांजैक्शन राइट्स पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट अकाउंट कर देना है। और देखिए यहाँ पे ऑप्शन तो दे दिया है तो जो है शायद किसी भाई का जो है ऑप्शन आ रहा है नो अकाउंट फाउंड, लेकिन यहाँ तो मेरा जो है ओपन हो गया है। तो चलिए आगे जब ओपन हो गया तो आगे चलते हैं। फुल ट्रांसफर राइट पे क्लिक कर देते हैं, प्रोफाइल पासवर्ड डाल देते हैं और फिर प्रोफाइल पासवर्ड डालने के बाद नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। और नेक्स्ट पे क्लिक करते ही यहाँ पे देख सकते हैं ये भी ऑप्शन दे दिया आप, आगे पता नहीं होगा या नहीं होगा, चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो है एडिट करने का ऑप्शन तो दे दिया है सीएसपी वाला में। चलिए मैं कोई यहाँ पे एक सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पे टर्म्स को एक्सेप्ट कर लेता हूँ और कंफर्म पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे ओ नहीं हो रहा है दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ पे access is not allowed for this act type, तो इस तरह से जो है लिखा हुआ आ रहा है। यानी कि दोस्तों मैं फिर से आपको जो है बता रहा हूँ कि सीएसपी का जो होता है ना वो फुल ट्रांजैक्शन राइट का ऑप्शन यहाँ पे चेंज नहीं होता है। आप एक बार बैंक विजिट करेंगे, अगर ज़्यादा आपको प्रॉब्लम हो रहा है तो आप बैंक से पता करेंगे, क्योंकि जो था मैंने यहाँ पे आप लोगों को करके दिखाया है। यानी कि एसबीआई का हो जाता है लेकिन एसबीआई के सीएसपी के यहाँ पे चेंज नहीं हो रहा है। और तो और दोस्तों ये जो सीएसपी का आप देख रहे हैं योनो एसबीआई, यहाँ से एटीएम कार्ड भी अप्लाई हो जाता है, मैंने एक वीडियो में बताया था। तो ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय, thanks for watching.